Hello, good morning, welcome to the coaching Abhishek coaching services YouTube channel. और अगर आप स्टेशन मास्टर की तैयारी करना चाहते हैं तो और पूरा जानकारी आपको चाहिए तो ये वीडियो आपके लिए स्पेशली है। तो पूरी चीज़ हम आपको बता रहे हैं इस वीडियो में। उससे पहले चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक करके आगे बढ़िए। और आपको हमारा मास्टर नोट्स और स्मार्ट वीडियो कोचिंग हमारे इस वेबसाइट पर मिलेगी। अगर आपको मुझसे कॉन्टैक्ट करना हो तो आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करिए व्हाट्सएप पर। चलिए हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन क्या है आपके पास कि रेलवे में स्टेशन मास्टर कैसे बनेंगे। तो रेलवे में आपको स्टेशन मास्टर बनना है तो इसके लिए आपको क्या सब चीज़ें जानकारी चाहिए। तो सबसे पहले आपका है एज लिमिटेशन, यानी कि आपका जो एज है, उम्र है, कितना होना चाहिए। कम से कम तो होना चाहिए 18 साल और ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए 32 साल, यानी कि 18 से लेकर के 32 साल तक आपका एज होना चाहिए। जिसमें कि ओबीसी कैंडिडेट को 3 साल की छूट मिलती है, यानी उसका होता है 18 से लेकर के 32 और 3 35 साल। और एससी और एसटी कैटेगरी के स्टूडेंट को होता है कितना छूट, 18 से लेकर के मतलब 5 साल एक्स्ट्रा, यानी 32 5 37, यानी 18 साल से लेकर के 37 साल की उम्र तक वो लोग फॉर्म को डाल सकते हैं। ये तो रही आपकी एज लिमिट के बाद। अब देखिए मेडिकल रिक्वायरमेंट क्या सब होगी। तो इसका जो मेडिकल होता है वो होता है A2। A2 medical basically इसमें आंख देखा जाता है, आपका जो आंख चाहिए, जैसे कि लोको पायलट में A1 medical होती है, उसी तरह से स्टेशन मास्टर में इसका मेडिकल होता है A2 होता है। आप इस मेडिकल को चश्मा लगा के भी दे सकते हैं, बिना चश्मा के भी दे सकते हैं। इसमें 6/9 अगर आपका आंख है तब भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हाँ कलर विजन नहीं होना चाहिए। और सभी जो टेस्ट है नॉर्मली जो होता है उस तरह से होगा। उसका फिर देखिए मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है। स्टेशन मास्टर बनने के लिए मिनिमम एजुकेशनल जो क्वालिफिकेशन है वो आपका होना चाहिए ग्रेजुएशन का डिग्री। ग्रेजुएशन का डिग्री किसी भी स्ट्रीम से हो चलेगा। जैसे कि देखिए बीए कर लिए, बैचलर ऑफ आर्ट, या फिर बीएससी कर लिए, या फिर बीकॉम कर लिए, या फिर आपका बीटेक हो गया, या फिर बीई हो गया, कोई भी आपका ग्रेजुएशन किसी भी स्ट्रीम में हो वो सब आप इसमें डाल सकते हैं। ये जो होता है एएसएम यानी असिस्टेंट स्टेशन मास्टर, ये जो है ये बी ग्रेड का ये जॉब है, यानी ऑफिसर रैंक की ये जॉब है। तो ये रही आपकी बिल्कुल बेसिक सी जानकारी। अब हम आगे बढ़ते हैं इस टॉपिक में। देखिए फॉर्म निकलने से लेकर के पोस्टिंग तक, देखिए फॉर्म निकलने से लेकर के पोस्टिंग तक की पूरी प्रक्रिया क्या होती है, आइए हम लोग समझते हैं एक नज़र में। तो सबसे पहले तो आपका फॉर्म निकलेगा। फॉर्म कब निकलता है और कहाँ से निकलती है इसके बारे में जान लीजिए। आरआरबी का जो वेबसाइट होता है, आरआरबी का जो वेबसाइट है उसी वेबसाइट पे निकलती है इसकी फॉर्म। और जब फॉर्म निकलती है तो ये मतलब बहुत बिल्कुल वाइड लेवल पे बहुत ज़्यादा चर्चा में रहती है। सभी जगह पे आपको न्यूज़पेपर से जानकारी मिलेगी, टीवी न्यूज़ से जानकारी मिलेगी, जितने भी यूट्यूब चैनल ये एजुकेशन फील्ड में है वो सभी जगह से आपको जानकारी मिल जाएगी। तो जैसे ही फॉर्म निकले आपको पता चल जाएगी। ये फॉर्म कितने साल के अंतराल पर निकलती है वो रेलवे पर डिपेंड करता है, 1 साल या फिर 2 साल के अंतराल पर वो निकाल सकती है। तो कभी भी निकल सकती है जब रेलवे की ज़रूरत पड़ती है। प्रत्येक साल रेलवे में 80,000 कर्मचारी रिटायर होते हैं, जब रेलवे को ज़रूरत पड़ती है तो आपको फॉर्म निकलता है। तो यानी कि फॉर्म जो निकलता है RRB की तरफ से निकलता है। और तो ये रहा। दूसरा जो चीज़ है, अभी जो चल रहा है मार्केट में क्या है कि रेलवे प्राइवेट हो रही है, तो क्या इसका इस पर फ़र्क पड़ेगा? तो रेलवे प्राइवेट होने से इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। मैंने इस पर एक वीडियो बना चुका हूँ रेलवे प्राइवेटाइजेशन के ऊपर, जॉब के ऊपर क्या फ़र्क पड़ेगा, तो इस पर ऊपर ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो इसलिए आप लोग उस बात को इग्नोर करिए, आप लोग तैयारी बिल्कुल जारी रखिए। तो ये रहा। आपको सबसे पहले निकलती फॉर्म निकलती है। फॉर्म निकलने के बाद आपका एडमिट कार्ड मिलता है, आपको किसी दूसरे सिटी में जाकर एग्जाम देना पड़ता है, यानी आपका एग्जाम होता है। फॉर्म निकलने के बाद आपका होता है एग्जाम। एग्जाम इसमें कितने होते हैं? इसमें एग्जाम 3 होते हैं, CBT 1, CBT 2 और CBT 3। बिल्कुल लोको पायलट की तरह CBT 1, CBT 2 और CBT 3। और CBT 3 में इसका होता है साइको टेस्ट। जिस तरह से लोको पायलट में होती है साइको टेस्ट, उसी तरह से स्टेशन मास्टर का भी होता है साइको टेस्ट। गुड्स गार्ड का साइको टेस्ट नहीं होता है। तो एग्जाम आपका 3 होता है, टोटल एग्जाम आपका हुआ 3, जिसमें कि देखिए CBT 1 हुआ, CBT 2 होगा, CBT 3 होगा, और तो एग्जाम हो गया 3। अब एग्जाम को जैसे आप पास करते हैं, तीनों एग्जाम को पास करने के बाद आपका तीसरा जो चरण है वो है आपका वेरिफिकेशन। वेरिफिकेशन मतलब आपका जो सर्टिफिकेट जो आपने जमा किया था ऑनलाइन फॉर्म अप्लाइंग के समय, वो सब सर्टिफिकेट आपका वहाँ पे चेक हुआ, जिसमें कि अगर आपने कोई जाति प्रमाण पत्र डाला है उसके लिए है, तो वो सब जो भी आपका फॉर्म में मांगा गया था डॉक्यूमेंट, वो आपका डॉक्यूमेंट का लिस्ट भेजा कि ये सब डॉक्यूमेंट मेरे को चाहिए, वो सब आपको डॉक्यूमेंट वहाँ पे प्रेजेंट करना पड़ेगा। वो एक दिन का काम वेरिफिकेशन हो जाती है। वेरिफिकेशन को आप मतलब आपके पास सर्टिफिकेट जो मतलब सब कुछ बिल्कुल क्लियर होगा, तो उसके बाद आपका जो होगा वो होती है आपका मेडिकल। मेडिकल जो होता है वो रेलवे का ही हॉस्पिटल में होता है, वहाँ पे आपको 1 या 2 दिन का समय लग सकता है, और नॉर्मल से जिस तरह से मेडिकल होती है वही मेडिकल होती है, और ज़्यादा कुछ इसमें दिक्कत है। बस मेडिकल जैसे आप क्लियर करते हैं उसके बाद आपको मतलब ज्वाइनिंग लेटर का आपको फॉर्म मतलब ज्वाइनिंग लेटर आपको मिल जाती है, उसका फिर आप जाकर ज्वाइन करिए, उसका कुछ दिन का आपको ट्रेनिंग मिलेगा। ट्रेनिंग के बाद आपको असिस्टेंट के रूप में किसी छोटे स्टेशन पे आपकी हो जाएगी पोस्टिंग। फिर जैसे जैसे आपकी रैंकिंग बढ़ेगी आप ऊपर जाते रहिएगा। चलिए ठीक है, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक को करते हैं कवर। एग्जाम कितने होते हैं, कौन कौन से विषयों से प्रश्न पूछे जाते हैं, सिलेबस और पैटर्न क्या है। तो मैं आपको बता चुका हूँ इसमें 3 एग्जाम होती है, CBT 1, CBT 2 और CBT 3। तो सबसे पहले जानते हैं CBT 1 exam के बारे में। और हाँ, एक चीज़ और कि इसका जो फॉर्म निकलता है वो किस नाम से निकलता है, तो वो NTPC NTPC के नाम से फॉर्म निकलती है, जो कि एक कंबाइंड फॉर्म होती है, नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी कहा जाता है इसको रेलवे में। और इसमें जैसे एक होती है टेक्निकल कैटेगरी जिसमें कि लोको पायलट, टेक्नीशियन, गुड्स यानी कि इंजीनियर, जूनियर इंजीनियर और सीनियर सेक्शन इंजीनियर आ जाते हैं। और ये होता है नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी जिसमें कि इंटरमीडिएट लेवल भी होता है और ग्रेजुएशन लेवल का भी जितना सारा जॉब है सब आता है। तो उसी में एक आता है स्टेशन मास्टर। तो CBT 1 exam देखिए इसमें होता है कितना, 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। CBT 1 exam में जो है 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इस 100 क्वेश्चन करने के लिए आपके पास आता है 90 मिनट का आपको समय मिलता है। 100 क्वेश्चन 90 मिनट का समय। इसमें जो क्वेश्चन पूछता है वो कहाँ से पूछता है, तो इसमें देखिए 30 क्वेश्चन आपका मैथ से आता है और इसके बाद देखिए 30 क्वेश्चन आपका रीजनिंग से आता है। अब बच गया 60 क्वेश्चन यानी 60 क्वेश्चन, ये आपका आता है जीके से। अब देखिए आपका जीके में देखिए साइंस भी हो गया, आर्ट भी हो गया, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आर्ट में history, geography, economics, political science, basic GK, game GK, इसके बाद आपको करंट अफेयर्स, यानी कि 40 क्वेश्चन आपका और सब सब्जेक्ट से, 60 क्वेश्चन आपका मैथ और रीजनिंग से। तो इसको CBA और आपका CBT 1। अब हम लोग बात कर लेते हैं CBT 2 के बारे में। देखिए CBT 2 exam में देखिए किस तरह के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में आपके। तो देखिए CBT 2 exam में देखिए इसमें 120 क्वेश्चन आता है। इसमें देखिए 120 क्वेश्चन आता है। इसमें आपको टाइम मिलता है 90 मिनट का ही समय मिलता है। 120 क्वेश्चन 90 मिनट का समय। इसमें कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसमें आपका क्वेश्चन पूछा जाता है 35 मैथ और 35 क्वेश्चन आपका रीजनिंग से। अब बच गया कितना, 50, 120 क्वेश्चन में से 70 क्वेश्चन इधर निकला, बचे कितना 50 क्वेश्चन। ये जो 50 क्वेश्चन है वो आपका बस CBT 1 का जो सिलेबस है वही सिलेबस CBT 2 का भी है, बस क्वेश्चन 20 ज़्यादा पूछता है, टाइम उतना ही देता है जितना CBT 1 में है। तो अब इसमें बस वही है, art paper, science paper, current affairs. तो ये रहा आपका। उसका फिर देखिए आपका CBT 3 exam जब होगा, CBT 3 exam यानी कि साइको टेस्ट, CBT 3 exam यानी कि साइको टेस्ट। साइको टेस्ट भी कंप्यूटर पे होती है। इसमें टोटल 5 टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। असिस्टेंट स्टेशन मास्टर के साइको टेस्ट के ऊपर हम एक अलग से स्पेशल वीडियो बनाएंगे, तो आप उसको देख लीजिए। फिलहाल अगर आप तैयारी करते हैं तो CBT 1 और CBT 2 की तैयारी करिए, साइको टेस्ट के बारे में अभी चिंता मत करिए। जब CBT 2 का रिजल्ट आ जाएगा तो सिर्फ और सिर्फ 7 दिन का क्लास होता है साइको टेस्ट का, और वो बहुत आसानी से निकाला जा सकता है। साइको टेस्ट मतलब आपका यही चेक करता है आपके दिमाग का कि आप बिल्कुल प्रेशर की स्थिति में आपका दिमाग किस रूप में रिएक्ट करता है, किस रूप में काम करता है, सिचुएशन को आपका दिमाग किस रूप में हैंडल कर सकता है, कैसे आप संभाल सकते हैं पूरा स्टेशन को या पूरा रेलवे सिस्टम को। तो यही रही बात। अब हम एक दिन वीडियो एक बनाएंगे कि स्टेशन मास्टर का क्या सब काम होता है, कहाँ से उसकी शुरुआत होती है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं टॉपिक में और देखते हैं।
अब क्या है कि परीक्षा को पास करने के लिए कौन कौन सी किताबें पढ़ें और घर बैठे खुद से कैसे तैयारी करें, इसके लिए आप हमारे कोचिंग को ज्वाइन कर सकते हैं। अभिषेक कोचिंग सर्विसेज हमारा हॉस्टल है, आप हमारे हॉस्टल में आकर 4 महीने पढ़ाई कर लीजिए, आपको सारा सब्जेक्ट पढ़ा देंगे, साइकोटिक्स भी पढ़ा देंगे। फिर आप उसका रिवाइज करते जब फॉर्म आएगी वैकेंसी भर के आप एग्जाम को निकाल सकते हैं। या फिर आप हमारे इस वेबसाइट पर जा करके आप पता कर सकते हैं कि इसके लिए मास्टर नोट्स आपको लेना होगा और स्मार्ट वीडियो कोचिंग, और ये सब बिल्कुल बिल्कुल कम प्राइस में आपको हो जाएगा। आप अभी से तैयारी कर पाएगा बिल्कुल घर बैठे। तो आपको लेना है मास्टर नोट्स और smart video coaching. Master notes का फिलहाल मैं आपको कवर पेज दिखा देता हूँ। ये सब देखिए, ये RRB NTPC exam books है 2019-2020 के लिए CBT 1 और CBT 2 दोनों जगह पे काम करेगा। जैसे यहाँ पे देखिए, ये है मैंने लिखा है मैथ का बुक, ये है आपका रीजनिंग का बुक मैंने लिखा है, जनरल अवेयरनेस में आपका history, geography, economics, political science, basic GK, ये सब इसमें आएगा। ये आपका फिजिक्स के अलग से स्पेशल बुक, केमिस्ट्री का है, बायोलॉजी का है और करंट अफेयर्स का है। सारा का सारा फुल सिलेबस इसमें कवर होगा। आप इस किताब को लीजिए और फिर आप अपनी तैयारी को बिल्कुल कर लीजिए बिल्कुल आसानी से। अगर आपको कुछ पूछना हो तो आप हमें उस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और इस वीडियो में बस इतना ही। आपको आगे कोई क्या जानकारी चाहिए आप इस वीडियो में कमेंट करिए, इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करिए, अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करिए और आपको ये जानकारी कैसे लगी हमें ज़रूर बताइएगा। Thank you so much. आपको फिर से मिलते हैं किसी और वीडियो में।